तो बच्चों हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं थोड़ा सा लाइक क्लासेस में प्रॉब्लम आ गई तो हम आपको पढ़ाएंगे कि इन्वर्स टेग्नेमेटिक फंक्शन और आपको अपको पढ़ाएंगे हम प्रतिलों त्रिकोंड में ती है फलन तो आप समझेंगे यह आपके पास सबसे पहले आपका पहले फ चबश्रण में पास नकमसे समझने में कि तो आसी आपको छाए मित्बच देख्रेक अगे है सब्सक्राइब जैसे करते हैं मैं तो यह पहले आपको प्हणा साहान तो आप समझिएगा, देखेंगा सबस्क्राइब रखेंगा तो इदा को से यहां से आप देखेंगे तो साइन की पावर क्या है ? तो अगर इसको उधर हम बेद देंके तो साइन की पावर माइनस बन लमपटे कड़ गईगा तो मतब ठीटा की value क्या आगई आपके sin inverse लब बटे कंड आगई ऐसे ही अगर आप cos ठीटा बरापर देखें तो क्या होता है आपका आधार बटे कंड तो आपका जो ठीटा की value क्या आजाएगी क्या आधार बटे कंड आज़े एक और एक्जांपल लेड़के आपको जिखाएगे हैं आपसे कहें दिया गया कि sin inverse 3 by 5 है sin inverse 3 by 5 है ठीक तो कहें आपको cos inverse लितना होगा और आपका यह एक्स तो आपको एक्स की value निकाल गए है इसी में sin inverse 3 by 5 है तो cos inverse x तो आपका cos inverse x की value क्या होगी तो देखो साइन में आपका क्या है यह लब है और यह क्या है कंड है तो अगर आप देखेंगे मतलब आधार मचेगा हो कितना मचेगा चार आपको पता है पाइथा गोरस को अब चती चार पास होता है कर लेंगी तो आपके पास अगर देखेंगे आपकर की cos inverse हो जाएगा आपका आधार मटे कंड तो आपकी value क्या जाएगी आपको पास आपको ओर मुल्य को आपको संधाने की कोसिस करते हैं तो आप समझएगा तो यहां से समझना क्या है आपको कि sin inverse, पहला फर्मूला बताएंगे sin inverse x plus sin inverse y की वैलू क्या होती है, sin inverse x plus sin inverse y का फर्मूला क्या होता है, यह आपको बताएंगे, ठीकर देश्वा प्रूबेंट आप देखिएगा, हम मानेंगे क्या, हम मानेंगे कि sin, जो x की value है, वो क्या है, sin a है, और y की value क्या है, sin b है, ठीकर है, हमने मान लिया, अब आपको करना क्या है, आपको फर्मूला बनाना है, तो फर्मूला क्या बनाना है, आप बनाओगे, यहाँ पर आपको value रख रहे है, तो देखिए कि आपका हो जाएगा यहां से देखिए आपका साइन इनलश वाई सहां जांग मतलब आपके पास यहां पर लिखा हुआ है वो क्या लिखा हुआ है A प्लस B अब देखो आपके पास A प्लस B का फर्मूला होता है अगर यहां पर आगे हम sin लगा दे तो यह क्या बन जाएगा sin a plus b बन गया तो आप इसका formula open करों कि क्या हो जाएगा आपका formula होता है sin a cos b plus cos a sin b हमने आपको element में यह पढ़ाया sin a plus b का formula क्या होता है sin a cos b plus cos a sin b मैंने पढ़ाया है आपको आप देखें sin a की value जिसके बराबर है x के बराबर है आप यहां पर लगा सकते हो क्या x cos b की value जिसके बराबर है cos b की value आपको निकालने है sin b की value आपके कितनी है y है sin b की value आपके पास क्या है y है तो आप देखेंगे अगर हम इसको convert करना चाहें तो आपको formula कौन सा लगाना है sin square theta plus cos square theta is equal to kya है 1 है आपका sin square theta plus cos square theta क्या है 1 तो अगर आप इसकी value को रखे दें sin b की value को रखे दें तो इसके बराबर है y के बराबर तो यहाँ पर क्या हो जाएगा sin square b plus cos square b is equal to kya होता है 1 समझ जा गया अब आप देखें अगर sin b की value रखेंगे जितनी है y तो y और लगा है square तो लगा देंगे square plus cos square b is equal to kya हो जाएगा 1 तो यहाँ समझेगी cos square b की value हो जाएगी कि यह y square उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा minus 2 हो जाएगा 1 minus y square तो जहाँ cos square b है वहाँ पर क्या रख सकते है 1 minus y square लेगे इधर square हटेगा तो इधर क्या जाएगा root मतलब cos b की value आएगी वो क्या जाएगा under root 1 minus y square बास कमझ में आगे अच्छा अब आप सलदेगे यहाँ पर तो value को हम रख रहे हैं तो यह आपके पास इधर क्या था इधर था आपके आपके पास sin a plus b तो इधर आपके a और b की value को रख देते हैं साथ में a और b की value को put कर देते हैं तो आपके पास क्या बन जाएगा sin और a की value है आपकी sin inverse x plus b की value है आपकी sin inverse y तो बराबर हो जाएगा आपका sin a sin a की value किसके बराबर है x के cos b की value है under root 1 minus y square plus cos a cos a की value आपकी समझेंगे जैसे हमारी cos b की value under root minus y square आई है वैसे ही cos a की value को आप निकालेंगे यहाँ पर sin square a plus cos square a is equal to 1 तो आपके क्या हो जाएगा यहां हो जाएगा x square plus cos square a बराबर क्या हो जाएगा 1 तो cos square a की value कितनी आजाएगी 1 minus x square तो cos a की value कितनी आजाएगी under root 1 minus x square बात समझेंगे आपको आगी होगी हम समसाना क्या चाह रहें तो यहाँ पर रखेंगे तो यह आजाएगा अंडर रूट बन माइनस y square plus y को बहरे लिख लिए y अंडर रूट बन माइनस x square अब उकर रखेंगे साइन को उस पार में देना है साइन को कहा में देना है उस पार तो आपका हो जाएगा साइन इन्वर्स x plus साइन इन्वर्स y is equal to यह साइन इधर पावर प्लस वार उथर जाएगा तो कहा हो जाएगा माइनस बन दो हो जाएगा साइन इन्वर्स x अंडर रूट बन माइनस y square plus y अंडर रूट बन माइनस x square बास समझ में आ गई कि नहीं यह आपका हो गया प्रूब यह है आपका फार्मूला बास समझ जा गई प्रूब हो गया आपको समझ में आ गया तो ठीक है यह आपको clear हो गया यह कैसे आया है ठीक है तो आपको बाजर रख गया अंदर हमने यह बास समझाई अब आप नहीं हासे सोगलने का फ्यास कीजिएगा एक फार्मूला आपको हम और समझाते हैं इसी तरीके से फुड़ा आप फार्मूलों को समझेगे जो जो तारा खेल है इसी पर है ठीक है अल्विख आपका है इसी प्रकार से इक और यहां पर माइनस लगा हुआ है तो आपका फार्मूला क्या बनेगा इसकी तगहापर आप क्या और इसके दिगए पर कैशेंगे B और मृतमने आवगों इसे कि राखना है को किसको बना है तो क्या हो जाएगा? हो जाएगा sin A cos B minus cos A sin B. अब देखें आपने क्या माना है? इसको A माना है और इसको क्या माना है? B. तो देखें आप क्या माने? A is equal to आपने क्या माना? sin inverse X. और B is equal to क्या माना? sin inverse Y. तो अगर sin को इधर भेज़ेंगे तो क्या हो जाएगा? हो जाएगा sin A बराबर क्या हो जाएगा? X. तो cos A बराबर सेम अभी आपको बढ़ा चुके हैं तो हो जाएगा 1 minus X square. ऐसे ही B बराबर क्या है हमारा? B बराबर है sin inverse Y. तो अगर इसको इध is equal to Y. तो यहां से आपका जो cos B का value आएगा? वो क्या आजाएगा? under root 1 minus Y square. आगया समझ में? अब देखें, आप इन चीजों को यहां पर रख देंगे. तो देखो यह हो जाएगा हमारा sin A की value, sin inverse X minus sin inverse Y is equal to sin A की value X, cos B की value under root 1 minus Y square minus cos A की value under root 1 minus X square और sin B की value है आपकी Y. इसको आगे रख लें. यह इधार रख लिया है, यह इधार रख लिया है. बात समझ में में? तो आप इसको plus 1 है power उधर पे देंगे तो क्या हो जाएगा? inverse, तो यह आपका हो जाएगा sin inverse X plus sin inverse Y is equal to x under root 1 minus y square minus y under root 1 minus x square. और आपका यह sin inverse उफर जाएगा sin बुदर जाएगा? sin inverse. और फिर इसको लिखेंगे x under root 1 minus y square minus y under root 1 minus x square. समझाने होगा? क्यों क्या गर्णी का प्रयास कर रहे हैं? इसको अपने हाथ से प्रयास करेंगे. खुद से try करना है, बस यह main है तब से. आपको try खुद से करना है. इसके अलावार कुछ नहीं. आपक मैं चाहता हूँ कि आप खुद से try करेंगे. छापने का फ्यास नहीं करेंगे. नहीं जमझ में आएगा? तो आप दुबारा से वीडियो को देखेंगे. और फिर भी जमझ में नहीं आएगा? तो आप message आलेंगे. और मैं आपको दुबारा सुलझाओंगा. अगर कोई प्र